मलाइका अरोरा ने अरजुन कपूर के साथ रिलेशन्चिप पर कह दी बड़ी बात मलाइका ने किया शौकिंग रेविलेशन मलाइका अरोरा और अरजुन कपूर अब खुले आम कर रहे है एक दुसरे से प्यार एक वक्त था जब ये दोनों अपने रिश्टे को छुपाते थे लेकिन अब इन्होंने मीडिया के सामने आकर ये कह दिया है कि ये दोनों एक दुसरे से प्यार करते है हमेशा साथ में स्पॉर्ट होना, साथ में विकेशन्स पर जाना और यहां तक रिसंटली अरजुन कपूर को मलायका अरूरा के पैरेंस के घर पर भी स्पॉट करना ये दोनों इस बात के और इशारा कर रहे है कि ये दोनों अपने रिश्टे को और मजबूत बना रहे है और ऐसे में मलायका ने की बाद अपने इस रिलेश्चिप के बारे में और कहा कि प्यार में हर किसी को एक सेकंड चांज मिलना चाहिए मलायका ने कहा A little more sensitivity is needed, as opposed to being harsh and callous and negative towards things. I think it is important to be inclusive. When I talk of second chances, I am thinking of making the most of second chances. I think everybody should be given a second chance. Malayka ने ये भी कहा कि इंडिया में अगर औरते प्यार में second chance लेती है, तो उसे एक टाबू मानते है. Malayka ने IANS को कहा, It is a taboo, is because there are a lot of situations and issues that need to be tackled in our country. Though I think the issue needs to be looked at with an open mind. Malayka से ये भी पूछा गया कि एक public figure होने से इन सारी बातों पर कोई असर पड़ता है या नहीं, तब उन्होंने बताया, It is part of being in the public eye, of being in this business. I think the sooner you make peace with it, the better things work out for you. Also I feel we are all quite comfortable with it right now. आपको बता दे कि Malayka को सोशल मीडिया पर भी काफी ट्रोल्स का सामना करना पड़ता है. कई लोग ऐसे भी है, जो अभी तक Malayka और अरजुन के रिष्टे को सुविका नहीं कर पाए है. तो जब Malayka से इन्ही ट्रोल्स के बारे में पूछा गया, तब उन्होंने बिंदास होकर जवाब दिया. No one should give importance to trolls, because if you pay heat to them, you just fuel trolling. At the end of the day, we have something called the media to project everything that needs to be out there. I do not give trolling or negativity any importance. विल ये बात तो सभी जानते है कि Malayka अरुरा की शादी पहले अरबास खान से हुई थी, और Malayka का एक बेटा भी है. Malayka और अरुरास ने जब डिवास का फैस्टा लिया था, तभी इसे ही न्यूजी आ रही थी कि अर्जुन कपूर के वज़र से ही ये रिश्टा टूटा, लेकिन Malayka का कहना है कि डिवास के बाद उन्हें अर्जुन में एक सहारा मिला, और प्यार में उन्होंने सेकंड चांस अपनाया. आपका क्या कहना है इस बारे में? क्या आपको इनकी जोड़ी अच्छी लगती है? क्या आप इन्हें शादी करते देखना चाहते है? कॉमेंस कर जरूर बताए! Also do like, follow and subscribe to Bollywood now on Facebook, Instagram and YouTube.